विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे एकादशः पाठः, जिसका शीर्षक है सावित्रीबाई फुले, अर्थात वह नाम जो महिला शिक्षा के लिए, महिला शिक्षा को ऊपर उठाने के लिए, समाज में स्थान दिलाने के लिए महत्ता से या महत्वपूर्ण रूप से नाम लिया जाता है, वह चरित्र। इस चरित्र के विषय में हम यहाँ पर अध्ययन कर रहे थे और हमने पिछले भाग में देखा कि किस प्रकार जो विधवा महिलाएं होती हैं उनका शिरोमुंडन जो समाज में किया जाता था, जो कि एक सामाजिक कुरीति थी, उसको नष्ट किया, उसको समाप्त किया और उसको समाप्त करने के लिए उसने नाइयों से भी मीटिंग की और अंत में सफलता भी मिली। तो ऐसा हमने पढ़ा, यानी कि उन्होंने ऐसी ही अनेक कुरीतियों का विरोध करते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाया। आइए विद्यार्थियों, आगे हम चलते हैं इस भाग में सावित्र्या अवदानम्, यानी कि सावित्री का, सावित्रीबाई फुले का जो शिक्षा है, महिला शिक्षा है, उसके साथ साथ अनेक क्षेत्र में किस प्रकार योगदान रहा, उसको हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। इसको पढ़ने से पूर्व विद्यार्थियों, पिछले भाग में आपको जो प्रश्न देके गया था तो उनके उत्तर की जांच कर लेते हैं। मुझे विश्वास है कि आपने उनके उत्तर लिख लिए होंगे। तो आइए एक बार नजर डालते हैं पिछले प्रश्नों की ओर। यहां पर देखिए, पहला प्रश्न था अपना, सावित्री केशाम मुखरम विरोधम अकरोत। इसका अर्थ हुआ सावित्री किनका या आ, कैसी जो कुरीतियां हैं, ठीक है ना, मुखरम विरोधम अकरोत यानी अत्यधिक विरोध किया। तो यहां पर देखिए उत्तर क्या होगा, सावित्री सामाजिक कुरीति नाम मुखरम विरोधम अकरोत। जो सामाजिक कुरीतियां थी, रूढ़िवादिताएं थी, रीति रिवाज थे, उनका विरोध किया। ठीक है, अर्थात हमने केशाम जो है इसके स्थान पर क्या लिखा, सामाजिक कुरीति नाम। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, के कूपात जलोद्धरणम अवारयन। ठीक है ना, कौन कुएं से जलोद्धरण यानी जल का निकालना, ठीक है, जल निकालने के लिए रोका गया। ठीक है ना, किन्ने रोका? तो यहां पर देखिए विद्यार्थियों, के जो है ये पुल्लिंग में है, किसमें है, पुल्लिंग में है। और इस पाठ में जो बातचीत की गई है वो स्त्रियों के विषय में बात की गई है कि जो उच्च वर्ग की जो स्त्रियां थी वो निम्न वर्ग की कुछ स्त्रियां पानी पीने आई थी कुएं पर, तो उनको जल निकालने से रोक दिया उन्होंने। तो यहां पर के की जगह आप पढ़ें काह, ठीक है ना, क्या पढ़ेंगे विद्यार्थियों, काह, यानी कि आप प्रश्न में सही कर लें, के जो है वो ना लिख करके आप लिखेंगे काह। ठीक है, तो प्रश्न क्या होगा हमारा, काह कूपात जलोद्धरणम अवारयन। तो फिर इसका उत्तर क्या हो गया, उच्च वर्गीयाः कूपात, ठीक है ना, जलोद्धरणम अवारयन। जो उच्च कुल की जो स्त्रियां थी, ठीक है ना, उन्होंने कुएं से जल निकालने के लिए मना कर दिया, रोक दिया। ठीक है, समझ में आ गया ना, तो यहां पर आप सही कर लें। ठीक है, आइए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है, काह जलम पातुम याचन्ति स्मः, ठीक है, कौन जल पीने के लिए मांग रही थी? तो यहां पर देखिए काहा स्त्रीलिंग का है अपने पास में, ठीक है, स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति का बहुवचन है किम शब्द का। तो यहां प्रश्न बना काहा, तो कौन, तो स्त्रीलिंग में यानी नारियः, नारियों ने, ठीक है ना, जलम पातुम याचन्ते स्म, जो नारियां हैं वो क्या यानी कि जल पीने के लिए मांग रही थी, ठीक है। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे, काहा की जगह नारियः ऐसा लिखेंगे, ठीक है। आइए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सावित्र्या केषां समानताया स्वतंत्रतायाः च पक्ष सर्वदा सर्वथा समर्थितः, ठीक है, यानी सावित्री के द्वारा किनकी समानता और स्वतंत्रता के पक्ष में हमेशा हर प्रकार से समर्थन किया गया। तो यहां पर किनकी स्वतंत्रता और समानता के लिए? मनुष्याणाम। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? सावित्र्या मनुष्याणाम समानतायाः स्वतंत्रतायाः च पक्षः सर्वदा सर्वथा समर्थितः। ठीक है विद्यार्थियों, आपने भी इसी प्रकार लिखा होगा ऐसी उम्मीद करता हूं। आइए अब चलते हैं आप, हम आगे अपने जो अगला भाग है सावित्र्या अवदानम्, इसकी ओर। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए सावित्र्या अवदानम्, सावित्री का योगदान कैसा था, किस क्षेत्र में था, वो हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। महिला सेवा मंडल, शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम इत्यादीनां संस्थानां स्थापनायां फुले दंपत्योः अवदानं महत्वपूर्णम्। सत्यशोधक मंडलस्य गतिविधिषु अपि सावित्री अतीव सक्रिया आसीत्। अस्य मंडलस्य उद्देश्यमासीत् उत्पीडितानां समुदायानां स्वाधिकारान् प्रति जागरणम् इति। ठीक है, यहां पर देखिए कितना सुंदर और अच्छा विवरण दिया गया है, इसका अर्थ जानते हैं। आप नीचे देखिए कठिन शब्दार्थ, फुले दंपत्तियों, फुले पति पत्नी, ठीक है ना, यानी पति पत्नी को दंपत्ति बोलते हैं, ठीक है। तो अवदानम यानी योगदान, अतीव यानी अत्यधिक, उत्पीड़िता नाम सताए हुओं का, ठीक है। आइए अर्थ जानते हैं। महिला सेवा मंडल, यहां पर देखिए ये एक संस्था का नाम है, क्या नाम है? महिला सेवा मंडल, ठीक है। शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम, शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम यानी कि जो बच्चों को कोख में ही मार दिया जाता है या छोटे बच्चों को जो हत्या कर दी जाती है, ऐसे जो शिशु हत्या है उसको रोकने के लिए एक गृह या संस्था बनाई गई जिसका नाम क्या है? शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम। ये दोनों संस्थाएं किनके द्वारा बनाई गई? फुले दंपत्ति अर्थात ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले के द्वारा।
इत्यादि नाम संस्थानाम स्थापनायाम, इत्यादि ऐसी अनेक प्रकार की संस्थाओं के स्थापना में फुले दंपत्तियों, फुले दंपति जो है सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा फुले जो हैं, उनका अवदानम यानी योगदान, अवदानम का मतलब योगदान जो है महत्वपूर्णम, महत्वपूर्ण है, ठीक है। सत्यशोधक मंडलस्य गतिविधिषु अपि, सत्यशोधक मंडल एक और संस्था है जिसका नाम क्या है, सत्यशोधक मंडल, ठीक है ना। जो सत्यशोधक मंडल है उसकी गतिविधियों में भी, अपि यानी भी, सावित्री अतीव, सावित्री अत्यधिक, ठीक है ना, सक्रिय आसीत, सक्रिय थी, ठीक है ना, यानी कि उसमें तत्पर थी, उसका, उस संस्था के कार्यों में संलग्न थी, ठीक है। तो यहां पर देखिए अभी तक हमने तीन संस्थाओं के नाम पढ़े, महिला सेवा मंडल, शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम और तीसरा जो है सत्यशोधक मंडल, ठीक है। आपसे प्रश्न किया जाए कि महिला सेवा मंडल इत्यस्य संस्थापकः कः, ठीक है, तो वहां पर आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, फुले दंपत्ति, ठीक है, यानी कि आप सावित्रीबाई फुले भी अकेला नाम भी लिख सकते हो, फुले दंपत्ति भी लिख सकते हो, ठीक है। तो आइए आगे चलते हैं। अस्य मंडलस्य उद्देश्यम आसीत्, इस मंडल का उद्देश्य था, इस संस्था का उद्देश्य था। देखिए यहां पर मंडल का अर्थ है संस्था से, ठीक है। तो अस्य मंडलस्य, इस मंडल का जो उद्देश्यम आसीत्, उद्देश्य था, ठीक है ना, क्या था, उत्पीड़िता नाम, जो पीड़ित लोग थे, सताए हुए लोग थे, ठीक है ना, उनका, उन समुदाय नाम, उन समूहों का जो समुदाय विशेष था, जो पीड़ित समुदाय वर्ग विशेष था, उनका स्वाधिकारान, उनके जो स्वाधिकार थे, उनके, उनका जो हक था, चाहे शिक्षा का हो या समाज में प्रतिष्ठित स्थान पाने का हो, ठीक है ना, उन अधिकारों के प्रति जागरणम, जागरण करना, उनको जागृत करना, उनको सतर्क बनाना और उनको समझाना, प्रेरणा देना कि आपका यह हक है, आपको ये लेना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा ये मुख्य उद्देश्य था किसका, सत्यशोधक मंडल का, ठीक है ना, समझ में आ गया। तो देखिए विद्यार्थियों, यहाँ इस छोटे से गद्यांश में हमने क्या चीजें सीखी, क्या चीजें पढ़ी। पहला कि महिला सेवा मंडल, शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम और सत्यशोधक मंडल, ये तीन जो संस्थाएं हैं, ठीक है, इनकी स्थापना महिला दंप जो अपने पास में फुले दंपति है, उन दोनों ने की है। अब फुले दंपति कौन कौन है, ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले। और इसका प्रमुख उद्देश्य जो था सत्यशोधक मंडल का, वह यह था कि जो पीड़ित समुदाय के लोग थे उनको उनके अधिकारों के प्रति जागृत करना, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए दूसरा गद्यांश है अपने पास में।
सावित्री अनेकाः संस्थाः प्रशासन कौशलेन संचालितवती। दुर्भिक्ष काले प्लेग काले च सा पीड़ित जनानाम् अश्रान्तम् अविरतं च सेवाम् अकरोत्। सहायता सामग्री व्यवस्थायै सर्वथा प्रयासम् अकरोत्। महारोग प्रसार काले सेवारता सा स्वयं असाध्य रोगेण ग्रस्ता अठारह सौ सत्तानवे तमे ख्रीष्टाब्दे निधनं गता। अब यहां पर देखिए क्या दिया है कि सावित्री अनेकाः संस्था, सावित्री ने अनेक संस्थाओं, संस्थाएं जो हैं उनको प्रशासन कौशलेन, प्रशासन कौशल से यानी अपनी प्रतिभा के माध्यम से, अपने, जो विवेक है और जो प्रशासन चलाने की जो क्षमता है उसके माध्यम से संचालितवती चलाया, ठीक है ना। यानी कि हमने अभी इससे पहले जो गद्यांश था उसमें अनेक संस्थाओं के विषय में जाना पढ़ा, ठीक है, उसमें सावित्री का योगदान देखा पढ़ा, और उन संस्थाओं का जो संचालन है वो सावित्री ने अपने कौशल से, अपनी प्रतिभा से, यानी कि प्रशासन किस प्रकार चलाया जा सकता है, ठीक है ना, उस संस्था को किस प्रकार लीड किया जा सकता है वो हमने देखा और इस प्रकार इन्होंने चलाया। अब आगे देखिए, दुर्भिक्षे, दुर्भिक्ष काले यानी अकाल के समय, ठीक है ना, अकाल के समय, प्लेग काले च और प्लेग काल के समय, जब प्लेग आया तब, ठीक है ना, सा यानी वह सावित्री ने पीड़ित जनानाम, जो पीड़ित लोग हैं, ठीक है ना, उनके लिए अश्रांतम, बिना थके हुए, ठीक है ना, बिना थके हुए, अविरतम लगातार, बिना थके हुए लगातार सेवाम अकरोत, सेवा की, ठीक है ना। सावित्रीबाई ने पीड़ित जो लोग थे, किससे, अकाल से और प्लेग काल में जो पीड़ित लोग थे, दोनों समय में ही बिना थके हुए और लगातार सेवा की, ठीक है ना। आगे देखिए, सहायता सामग्री व्यवस्था ही, सहायता सामग्री व्यवस्था के लिए कि उनको किस किस, आ, सामग्री की, आ, जरूरत है, उसकी सहायता के लिए, उसकी व्यवस्था के लिए सर्वथा हर प्रकार से, तन से, मन से, धन से, ठीक है ना, हर प्रकार से प्रयासम अकरोत, प्रयास किया। किसने प्रयास किया? सावित्रीबाई फुले ने प्रयास किया, ठीक है। आगे देखिए, महारोग प्रसार काले, और महारोग के प्रसार के समय, यानी जब महारोग फैल रहा था उस समय, सेवारता उसमें लगी हुई, ठीक है ना, उस सेवा में, पीड़ित जनों की सेवा में लगी हुई सा, सा यानी सावित्री, स्वयं अपने आप को, ठीक है ना, असाध्य रोगेण ग्रस्ता, यानी स्वयं जो है असाध्य रोग से ग्रस्त हो गई, मतलब यानी ऐसे रोग से ग्रस्त हो गई जिसका कोई इलाज नहीं था।
फिर आगे देखिए, ग्रस्त हो गई और अठारह सौ सत्तानवे तमे ख्रीष्टाब्दे यानी कि अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी सन में निधनम गता, निधन को प्राप्त हो गई, अर्थात मृत्यु को प्राप्त हो गई, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए क्या पढ़ा हमने कि उनका योगदान क्या था, उनमें इतनी प्रतिभा थी कि अनेक संस्थाओं को वो अपने प्रशासन के माध्यम से, अपने कौशल के माध्यम से चलाती थी, ठीक है। और चाहे अकाल का समय हो या प्लेग का समय हो, वो पीड़ित जनों के लिए उचित व्यवस्था किया करती थी, ठीक है ना। उनकी सेवा में हमेशा बिना थके हुए लगातार लगी रहती थी। और जब ऐसा समय था, महारोग का प्रसार काल था, प्लेग इत्यादि का, तो उस समय ये स्वयं असाध्य रोग से ग्रसित हो गई और मृत्यु को प्राप्त हो गई, ठीक है, अठारह सौ सत्तानवे में, ठीक है विद्यार्थियों। तो ये आपने देखा। आगे देखिए, ये कठिन शब्दार्थ है, प्रशासन कौशलेन, प्रशासन कुशलता से, दुर्भिक्ष काले अकाल के समय, अश्रांतम बिना थके हुए, अविरतम लगातार, असाध्य रोगेण ग्रस्ता, असाधनीय रोग से ग्रसित हो गई, ठीक है। आइए अब आगे चलते हैं अगले गद्यांश की ओर। यहां पर देखिए, पहले गद्यांश में हमने देखा इस भाग में कि अनेक संस्थाओं का स्थापना जो है वो फुले दंपति ने की। दूसरे में हमने देखा कि जो अकाल और जो अपना प्लेग काल है उसमें पीड़ित लोगों के लिए अनेक प्रकार की सेवाएं की, ठीक है ना, व्यवस्था की सावित्रीबाई ने, और स्वयं असाध्य रोग से ग्रसित हो गई। अब यहां पर देखिए इस गद्यांश में, छोटे से गद्यांश में साहित्य के क्षेत्र में भी उन्होंने क्या योगदान दिया उसको हम यहां पर देखते हैं। आइए, साहित्य रचनया अपि सावित्री महीयते, तस्याः काव्य संकलन द्वयं वर्तते। तस्याः काव्य संकलन द्वयं वर्तेते। यहां पर देखिए काव्य फुले सुबोध रत्नाकर चेति। भारत देशे महिलोत्थानस्य गहनावबोधाय सावित्री महोदयायाः जीवनचरितम अवश्यम अध्येतव्यम। ठीक है, अर्थात यहां पर इसका अर्थ देखिए, साहित्य रचनाया, साहित्य रचना से यानी साहित्य के क्षेत्र में रचना करने से, अपि यानी कि भी, सावित्री महीयते, सावित्री जो है, सावित्रीबाई फुले जो है, महीयते यानी कि सम्मान पाने योग्य है। तस्याह उसके, काव्य संकलन द्वयम उसके दो काव्य संकलन वर्तते यानी है, दो काव्य संकलन है, कौन कौन से? काव्य फुले, सुबोध रत्नाकर चेती। पहला है काव्य फुले, दूसरा है सुबोध रत्नाकर, ठीक है। तो दो काव्य इनके प्रसिद्ध हैं, ठीक है, काव्य फुले और सुबोध रत्नाकर, ठीक है। आगे देखिए, भारत देशे महिलोत्थानस्य गहनावबोधाय, भारत देश में महिलात्थान के लिए जो अगर आप गहन अवबोध करना चाहते हैं, ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं महिला शिक्षा के क्षेत्र में हो या अनेक समाज में व्याप्त कुरीतियों को समाप्त करने में जो योगदान है, महिलाओं को आ, उनका सम्मान दिलाने में जो योगदान है, उसके लिए सावित्री महोदयाया, सावित्री महोदया का जीवन चरितम, जीवन चरित्र, उनका जीवन अवश्यम, अवश्य ही आवश्यक रूप से अध्येतव्यम पढ़ना चाहिए। विद्यार्थियों, आपको जानना चाहिए, समझना चाहिए और पढ़ना चाहिए कि जो सावित्रीबाई का जीवन है, ठीक है ना, सावित्रीबाई फुले का जो जीवन है वो महिला उत्थान के लिए विशेष माना जाता है। क्योंकि आपको पता है कि महाराष्ट्र की प्रथम महिला शिक्षिका कौन है, सावित्रीबाई फुले ही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपने सीखा, जाना कि सावित्रीबाई फुले किस प्रकार का व्यक्तित्व है और हमें इसके विषय में अधिकता से जानना चाहिए, ठीक है विद्यार्थियों। तो यहाँ पर यह पा, अपना पाठ समाप्त होता है। यहाँ पर देखिए ये कठिन शब्दार्थ है, साहित्य रचना या साहित्य रचना से, महिलोत्थान से महिला उत्थान का या के, महिला धन उत्थान से। यहाँ पर देखिए विद्यार्थियों गुण संधि है, आ और उ मिलकर के ओ का निर्माण करते हैं। आगे देखिए गहनावबोधाय, गहन अवबोध या ज्ञान के लिए, ठीक है ना, गहन धन अवबोधाय, यहाँ दीर्घ संधि है। आगे देखिए जीवन चरितम, जीवन चरित्र, ठीक है ना, जीवन चरित्र का मतलब है उनका जो जीवन रहा किस प्रकार का रहा उसको अध्येतव्यम पढ़ना चाहिए, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए अपने पास में मूल्यांकन प्रश्न है, जो हमने ये चौथा भाग पढ़ा है, ठीक है ना, सावित्र्या अवदानम्, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर है। आप अपनी उत्तर पुस्तिका में इन प्रश्नों को लिखिए और उत्तर देने का प्रयास कीजिए। पहला प्रश्न है, सत्यशोधक मंडल इत्यस्य स्थापना कया कृता, ठीक है। दूसरा है, सत्यशोधक मंडलस्य उद्देश्यम किम आसीत्, ठीक है। आगे देखिए अगला प्रश्न है, सावित्री कदा निधनम गता, ठीक है। और अगला है चौथा, सावित्र्या के द्वे रचने वर्तेते, ठीक है ना। ये चार प्रश्न है, आप उत्तर लिखिएगा। मैं मिलूंगा आपसे फिर अगले भाग में अभ्यास प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।